नानक नाम चड़दीकला तेरे पाने सर्बत दापला आपके श्रीचर्णों में मेरा कोटन कोट नमस्कार है और बहुत खुशी हो रही है आप सब के दर्शन करके दर्शन किसी ऐसे वडपागी जीव के जो परमात्मा के रंग में रंगे हो जिनको खींच हो परमात्मा की जिनके अंदर परमात्मा बैठा हो त बसा हो ऐसे पुर्श के दर्शन करने से ऐसे व्यक्ति के दर्शन करने से जनम सफल होता है संगत से बढ़कर कौन है तानगुरु नानक देव जी, महराज जी सब जगा जगा जाया करते थे हर जगा और आपने अब पैदल चलके पैदल चलके 82,000 माइल पैदल सफर तै किया है पुरे भ्रह्मन किया नौखंड पृत्वी का फिर जहां जहां तानगुरु नानक देव जी, महराजी पहुंचे वहाँ पर जाकर तो प्यार देते थे साथ संकिर्टन किया करते थे जब वहाँ से महीना 15 दिन संगत में रहना तो कि पैदल था तो संगत से महबबत हो जानी संगत को आदत पढ़ जानी गुरु महराजी की वाणी गुरु महराजी के शबद साथ संग इतने मीठे लगने, इतनी कृपा हो बढ़सनी तो उस समय फिर लोगों ने बिंती करनी महराजी से कि गुरु महराजी आप हमें छोड़कर मत जाएए आप यहीं रहिए तो फिर गुरु महराजी ने कहना नहीं, मुझे और भी दुनिया तारनी है, और भी दुनिया का भला करना है संत एक नदी की तरह बहते हैं आज यहां पर हैं कल कहीं और हैं परसों कहीं और हैं इतनी बड़ी दुनिया है अगर मैं एक दुनिया को सवारने में लगूँगा फिर उन दुनिया का क्या होगा मेरे इश्वर ने मुझे कहा है सारी दुनिया का भला करना है इस तरह से वो आगे बढ़ते और संगत को कह कर जाते जो संगत वहां पर होती कि तुम सब मेरे बिना उस परमात्मा को याद करोगे जो मैं तुमें आज याद कराता हूँ तुम मिल जुलकर बैठकर उस परमात्मा की परसंसा करोगे गीत गाओगे, गुण गाओगे गुण गाओगे गुण गामा दिन रात नानक चाओ एहो हम क्यूं इकठ्य हुए हैं बिन पागा साथ संग न लबे साथ संग सुनना कथा सुननी सुखमनी साब का फरमान है सबते उत्म हर की कथा जब सबसे उपर है हरी की कथा तो फिर हरी की कथा सबसे श्रेष्ट है तो मैं अगर उस कथा को सुनूँगा तो फिर मैं भी बड़ा हो जाओंगा उसके साथ साथ सबसे उत्म है मेरा मालिक सबसे उपर है मेरा प्रबु अगर हम प्रभू की परसंसक करेंगे, सुनेंगे तो मैं भी तो बड़ा हो जाओंगो उसकी साथ-साथ साथ संगत एक बड़ा सुन्दर ये वातावरन देखो कितना सुन्दर बनता है हम सब लोग आज बैठे हैं शादी के लिए नहीं बैठे पार्टी नहीं हो रही कोई किसी के लिए नहीं बैठे आज हम बैठे हैं अपने परमात्मा के कारण बर परमात्मा के लिए बिस प्रभू तुम्हें सुनने के लिए बैठे हैं तुमारी बात सुनना चाहते हैं कोई मेरे हर प्रीतम की मेरे हर प्रीतम की कोई बात सुनावे मेरे हर प्रीतम की कोई बात सुनावे कोई बात सुनावे मेरे हर प्रीतम की मेरे हरी की मेरे प्रीतम की मेरे प्रभू की कोई बात सुना रहा है हम वहां बैठे हैं कोई कहानिया नहीं सुनाई जा रही कोई राजे महराजों के किसे नहीं सुनाए जा रहे कोई यहां पर राजनितिक बाते नहीं हो रही कोई मेरी जैजैकार नहीं हो रही कोई तुमारी जैजैकार नहीं हो रही यहां तो परमात्मा की जैजैकार हो रही है बस आप सिर्फ एकठे हुए हम सिर्फ परमात्मा के लिए कि प्रभू आपके बिना हम किसी काम के नहीं है और आपके बिना हमारा दिल भी नहीं लगता आप चाहे जो मर्जी कर लो एक बात याद रखना कुछ भी कर लो सारी दुनिया घूम लो जाओ अमरीका घूम लो कैनिडा घूम लो मैं तुम्हें खुला बोलता हूँ जो करना कर लो सब कुछ घूमने फिरने और देखने के बाद सब कुछ करने के बाद भी मन ने उदास ही रहना है दुखी ही रहना है कर लो जो करना है जो कर लो यह हमारे में कैप्टन साथ बैठे हैं नेवी कहां कहां नहीं गए आप पूरा समुंदर घूम लिया पूरा वर्ल्ड घूम लिया मैं कहा एक बार नहीं मेरे खाल से पचासव बार घूम लिया होगा फिफ्टी टाइम्स यह नेवी मर्चंट हैं कमांडर है वहां पर सिखाते हैं शाजशिप में पता नहीं कितनी बार दुनिया घूम ली इन लोगों इनोंने क्योंकि दुनिया तो बहुत चोटी है इन लोगों के लिए घूम रहे हैं पर मन फिर भी परमातमा के लिए उदासी रहता है वो कहीं नहीं मिला नहीं मिला नहीं मिला कहीं पर भी यही बस उसकी प्रॉब्लम है कि वो कहीं मिलता नहीं है और कहां मिलता है संगत में मिलता है आखिरकार हमें संगत में ही बैठना पड़ता है उसको ढूनने के लिए अमरीका करेड़ा में नहीं बैठना पड़ सत्संग में भी बैठना पड़ता है किर्तन में बैठना पड़ता है यही चीज गुर्णानक देव जी ने जाते-जाते लोगों को समझा दी कि मैं जा रहा हूं मेरे पिछे से अपने यहां पर धर्म स्थान बनाना एक धर्म का तीरत बनाना एक छोटा सा स्थान खड़ा करना और रब की परसंसा करना एक दूसरे को रब की बाते सुनाना ताकि उसका प्रेम पैदा हो सके आप परमात्मा की बात सुनोगे तबी तो प्रेम जागेगा भीतर से जब सुनोगे फिल्मे लोगों की बाते तो फिल्मों के साथ प्रेम जागेगा सुनोगे पैसे की बाते त दुकानों से ही मोहबबत होगी, कोई उस परमात्मा से मोहबबत थोड़ी होगी. जिस तरफ ध्यान होगा हमारा, वही तो हमारे को दिखाई देगा. हमारे बस में नहीं होता. तिबबत के महागुरू थे, उनके पास एक व्यक्ति आता है, और वह कहता है कि मुझे समाधी करनी है, मुझे ध्यान लगाना है, आप समाधी में मुझे बिठाओ, मुझे कोई मंत्र दो, मैं जुड़ सकूँ परमात्मा के साथ. और वह तिबबत के वह गुरू कहते हैं, कि मैं तुम्हें कैसे जोड़ सकता हूं परमात्मा से तुम खुद जोड़ोगे मैं थोड़ी जोड़ सकता हूं तुम्हें बोले आप कुछ ऐसा कर दो मैं जोड़ जाओं बोले मैं कुछ नहीं कर सकता बोले आप क्या जबते हो कहते हैं, मैं जपता कुछ नहीं हूँ, बस मैं उसका ध्यान करता हूँ, शुक्रिया करता हूँ, मैं उससे महबत करता हूँ, ये बात उसे समझ नहीं आई, जिद पकड़ ली, कि नहीं आप गुरू हैं, आप जुड़ जाते हैं, आप चौंक्री मारके बैठे हैं, आपका ध मंतर दे देता हूं, तो मंतर घर में जाके जब लेना, पर एक चीज का ध्यान रहे, जब ध्यान लगे, तो बंदर का ध्यान ना आए मन में, बंदर नहीं आना चाहिए, बुलो ये तो बहुत छोटी सी बात है, मैं तो ऐसे भी बंदरों को मैंने ज्यादा देखा नहीं है, त ध्यान रहे कि जब भी आँख बंद करो, तो बंदर नहीं आना चाहिए, फिर तुमारा ध्यान फटा फट लगेगा, ये मंतर जब लो, अब वो सेवक, जब भी आँख बंद करके बैठे, तो बंदर उसकी आँखों के आगे नाचने टपने लगे, क्योंकि मना कर दियाना क ये काम ना करो, जब आपको कोई मना कर देता है, कि आपने विकार छोड़ने है, काम करो दो लो, मोहंकार छोड़ना है, आप उतना ज्यादा करते हो, जब आपको कहा जाता है, मत करो, लोगों कहा जाता है, समझाय जाता है, सब लोगों को, कि अपना हिर्दे शुद करके ग गुर्दवारे आओ यह नहीं कहा जाता कि गुर्दवारे आओगे तो मन अपने आप शुद्ध हो जाएगा तुमारा आओ तो सही यार मन अपने आप शुद्ध हो जाएगा आना तो शुरू करो बानी जपोगे तो मन अपने आप शुद होगा शुद करके अगर बानी जपनी है तो इसका मतलब कोई ऐस तिनी बड़ी ताकत है कोई कि जो पहले से शुद कर दे हमें पहले से कोई मंदिर गुर्दवारे से बड़ा कोई चीज मिल गई फिर हमें मंदिर गुर्द्वारे जाने की जुरूत किया है अगर किसी ने हमें पहले ही शुद्ध कर दिया तो नहीं एक छोटी सी मेरी बिंती है कि आपको प्रभू के पास जाना है अगर क्रिशन के पास जाना है तो क्रिशन से बड़ा कोई है तो कृष्ण बिठाओ अपने हिर्दे में बस कृष्ण से बड़ा कोई नहीं है ना हुआ है ना होगा एक बात का ध्यान रखिएगा वो आपकी मद्द करना चाहता है हर व्यक्ति के साथ में रहता है आपके प्रभू को आपका पता है कि आपको क्या चाहिए आप confused हैं हम लोग confused हैं हमें अभी कुछ और चाहिए उसके बाद हमें दो तिन दिन बाद कुछ और चाहिए फिर तीन-चर दिन के बाद कुछ और चाहिए फिर तीन-चर दिन के बाद कुछ और चाहिए आज हमने परमात्मा को भी confused कर दिया है अपने चाहने से अपनी इच्छाओं के जाल से हम परमातमा से कुछ मांगते हैं घर जाते हैं दो-चार दिन के अंदर वो जो है मांग खराब हो गई अब उसको ठीक कर दो प्रभू पहले मांगा मेरे घर में प्रभू किरपा करो मेरे पुत्र की शादी नहीं होती अब मेरे पुत्र की शादी हो गई अब शादी हो गई तो अब बहु ठीक नहीं आई लईयां जगड़े शुरू हो गई अब परमातमा के पास फिर चले गए और कहा कि प्रभू अब बहु ठीक नहीं है अब प्रबू को प्रबू अब इसको भगा दो कि ठीक किरपा करो इसको भाग जाएए पहले शादी की अर्दास लगाई है अब भागने की अर्दास लगाई है कि इसको भगाओ अब परमात्मा क्या करेगा हमारी मद्द Confused हमें एक परसंट भी confusion नहीं चाहिए अपने हिर्दे में एक चीज पकी बांद लीजिए आप क्या करें इसका अंसर क्या है जैसे मैं आपको एक प्रशन कर रहा हूं तो आप बोलेंगे इसका अंसर क्या है जवाब क्या है इसका जवाब यह है कि आप अपने आपको परमात्मा पर छोड़ देजिए जो करेगा वो करेगा जो करे सो करतार प्रभू तुम करोगे एक दिन की कहानी सुना देता हूं यह साखी है तानगुरु अरजन देव जी महराजी की बात है गोल्डन टेंपल की हरमंदर साब की गोल्डन टेंपल में तानगुरु अरजन देव जी महराजी सुरोवर साब की सेवा करवा रहे है अगर आपने देखा हो वहां बहुत बड़ा सुरोवर है गोल्डन टेंपल में वो सुरोवर साब की सेवा चल रही है और सेवा में सेवादार भी है पर सारे सेवादार नहीं है और भी लोग हैं जो दिहाडी में मजदूरी महराजी देते हैं उन्हें रोज के रोज मजदूर भी है दिहाडी दार लोग भी है जो की सेवा करते हैं तो महराजी उन्हें द्याडी भी देते हैं आज क्या हुआ है आज जब द्याडी देने के लिए गुरु महराजी ने अपनी गुथी पोटली जो कि खजानची के पास रखते हैं खजानची आता है शाम के वक्त गुरु अरजन देव जी सचे पाच्छा जी के पास आकर कहने लगा कि सचे पाच्छा ये जो पोटली है इसमें इतनी ज़्यादा अब खजाने नहीं है अभी इतनी पैसा नहीं है रुपया नहीं है कि आज हम द्याडी दे सकें मजदूरी दे सकें तो महराजी को कहा कि सचे पाच्छा पैसे में आज कभी है धन नहीं है इतना आज सचे पाच्छा महराजी ने पोठली पकड़ी सामने रखी ध्यान दिया देखा गौर से लंबी सांसली प्रमातमा को देखा रब का ध्यान किया उपर हाथ जोड़े आपना ही शबत जपा तेरा पाना मीठा लगे तेरा पाना मीठा लगे प्रबु तेरा जो भाना है जो तेरी मर्जी है मुझे मीठी लग रही है जो तु कर रहा है वो ठीक कर रहा है इसका ये मतलब है जो तेरे द्वारा हो रहा है क्योंकि तु करता है तु करने वाला है और मैं करम कमाने वाला हूँ आप सब कुछ करने वाले हो तो ये महराजी ने अपने ही शबद को अपने ही शबद को जबते हुए जो उन्होंने आप ही रचा है शबद खुद कहते हैं गुरु महराजी तेरा पाना मीठा लागे इतनी बात करी तो एक सिवक थोड़ी देर के बाद आता है आके सचे पाच्छा जी महराजी के चरनों में मथा टेकता है मथा टेक के अपने जेव से पोठली निकालता है निकालके महराजी के शिरी चरनों में रखता है और रखके महराजी की जो पोठली महराजी के सामने गुथी पड़ी हुई है, उसको अपने हाथ से साइड पे करता है, परे करता है थोड़ा सा, वो गुथी आगे रखता है और कहता है सचे पाच्छा गरीब निवाज, आज अपनी गुथी से किरपा मत करना, आपकी ये भी गुथी आपकी है, इस गरीब की गुथी से किरपा करो, इस गरीब की गुथी से संगत को, मजदूर और द्याडीदार लोगों को इस गुथी से किरपा करो, सचे पाच्छा, ये भी आपकी गुथी है, ये धन भी आपका है, महराजी, खुश हो के कहने लगें, सिर पे हाथ रखते हैं, कहते हैं, जा तेरे पे गुर्णानक पाच्छा, मेरा गुर्णानक सचे पाच्छा, पला करे तेरा, और इतना वर्दान दे कहते हैं, तू तो शाह है हमारा, उसका नाम था पाई सोमा शाह, उसे वर्दान दे देते हैं, तो तो शाह है हमारा जब पैसे नहीं है गुरु महराजी के पास तो उपर देख के कहते हैं तेरा पणा मीठा लागे अब वाहिगुरु सचे पाच्छा इतना द्याल है एक व्यक्ति को भेज देते हैं और वो गुथी रखे कहता है आज इस गुथी से किर्पा ना करना इस गुथी से किर्पा करना आप लोगों को भी तो परमात्मा पर यकीन होना चाहिए इतनी छोटी सी बात समझनी चाहिए कि प्रभू तो काम करने के लिए ही बैठा हुआ है दुख आते हैं, सुख भी आते हैं जैसे दुख आते हैं, सुख आते हैं हमें परमात्मा से उसी वक तुरंत बोल देना चाहिए प्रभू से प्रभू तुम मुझ पर कृपा करो आपका सेवादार आपका अहवान कर रहा है आपको बुला रहा है मेरे प्रभू आप आओ इतनी सी बात नहीं आपसे की जाती आप छटपटाते रहते हैं, सोचते रहते हैं किंतु परंतु होता रहता है ये अच्छी बाते थोड़ी है आपको कोई दुख आए आप उस दुख को फॉरण बता दो अपने परमात्मा को, one to one हो के एकदम सीधी, सीधी बात करो प्रभू, सुन रहे हो मेरी बात प्रभू सुन रहा है आपको लग नहीं रहा, वो नहीं सुन रहा वो सुन रहा है आपको इस ढंग से कहना है प्रभू, तुम सुन रहे हो मेरी बात मेरी बात को, मेरे प्रेम को सविकार करो प्रबू मेरे प्रबू मुझे कहना भी नहीं आता मेरे दुख में शामिल हो जाओ मेरे मालिक और मुझे हिमत दो आग्या दो कि मैं क्या करूँ प्रबू पर छोड़ दो प्रबू को ये मत बोलो मेरा दुख खतम कर दो ये बोलो प्रबू, तुम मेरे दुख में मेरे साथ खड़े हो जाओ बस फिर देखो फॉरन आ जाएगा वो आपका दुख बड़ा है कि आपका प्रबू बड़ा है बताओ मुझे बताओ अरे बताओ भई प्रबू बड़ा है कि दुख बड़ा है तो प्रभू पे भरोसा करो ना दुख पे भरोसा क्यों करते हो दुख से दुखी क्यों रोते हो प्रभू से सुखी हो जाओ कि प्रभू बैठा है मेरा तो प्रभू बैठा है नहीं बैठा बस आज यो ससंग में आप लोग बैठे हो जब आप सासंग से बाहर जाएंगे तो मेरा यही कारे होता है कि जो व्यक्ति मेरे पास आते हैं मैं उनके भरोसे को और बड़ा कर देता हूं कि वो जब घर जाएं तो अपने परमात्मा पे और ज़्यादा भरोसा करने लगें कि प्रभू तुम बैठे हो हमें मालूम है तुम बैठे हो बस जो डावाण डोल है ना इंसान उसकी डावाण डोल की स्थिती को मैं ठीक करता हूं मेरा यही कारे है आपको वापिस परमात्मा से जोड देता हूं कि आपका दिल करे कि हाँ मुझे कुछ करना है आप पर्यास मत करिए आप जबर जबरन या जबरदस्ती ध्यान लगाएंगे तो नहीं लगेगा नींद जबरदस्ती कोई ले सकता है बताओ अगर आप एक दिन कहें कि आज ना आज मैं रात को ना साथ बजे सो जाओंगा कभी ट्राइ करिया घर में आज मैं आठ बजे सो जाओंगा नो बजे सो जाओंगा घर जाना आठ बजे नो बजे घर में जाके चादर लेना पंखा लगाओ ऐसी लगाओ कोई भी तो सोने की बात करो कि मैं सो जाओंगा अब जल्दी फिर सो के दिखाना उस रात को जो दस बजे नींद आती थी आज दस बजे नींद भी नहीं आएगी आज ज़्यादा कम लेट हो जाओगे आज दुखी होते होगे बारां बज जाएंगे तो नींद नहीं आरी दुखी होके कहोगे यार आई नींद नहीं आरी कर रहे हो प्रियास ना करो चेश्टा ना करो महन्त ना करो परमात्मा पसटे प्रभू हमें तो आपका ख्याल Halo आपका ध्यान है जब आपका ध्यान खुद परमात्मा में लग जाएगा फिर अपने मुक से रामराम सपमां भाय गूरु अपने आप कितना मेरा ख्याल रखता है ऐसी बाते सोचने लगे उस वगत अपने आप मुख से वहे गुरु वहे गुरु अपने आप भी निकलना शुरू हो जाएगा निकालना नहीं पड़ेगा ठीक है नि अपने आप निकले जो करना पड़े वो तो कलपना होती है वो तो इस नोट गुड वो ठीक थोड़ी होता है जो करना पड़े फिर तो करता आप हो गए क्यों आपको करना पड़ रहा है मेरा आपकी कृपा से मेरा आपकी कृपा से सब काम हो रहा है नहीं हो रहा बताईए नहीं हो रहा मैं गाया करता हूँ कभी कभी है मेरा आपकी क्रिपा से सब काम हो रहा है मेरा आपकी क्रिपा से सब काम हो रहा है करते हो तुम ही दाता मेरा नाम हो रहा है करते हो तुम हो और मेरा नाम हो रहा है बिस रोटी वो बना के चला जाता है गुणा आप अपनी पतनी कहते है वा तुने रोटी आज बड़ी अच्छी बना दी अरे उसने निये बनाई, ध्यान उसका रोटी में नी था, उसका ध्यान भगवान में था, भगवान रोटी बना के चला गिया जिसे कहते हैं डाल, फुलका वो इतना सोधिष्ट होता है गुरुद्वारे का कभी सोचना कभी ध्यान देना मंदिर का कभी कोई बना हो इतना स्वादिष्ट होता पूछे कि कैसे स्वाद जी इतना स्वाद भोजन और कितना स्वाद लंगर कैसे बन गया उन्होंने नहीं बनाया वहां पर पर मातमा में ध्यान था संगत का ध्यान परमातमा में था तो परमातमा खुद ही आपनी रोटियां बना के चला गया, खुद ही आपनी डाल बना के चला गया, यह सीखो, ध्यान की बात है सारी, जहां ध्यान होगा वहीं पर होगा सब कुछ, एक पंडित था, यह कथा मैं दो तिन बारी सुना चुका ह मंदिर के सामने एक वैश्या रहती थी और वैश्या का घर बिलकुल मंदिर के सामने मंदिर सामने मंदिर के सामने वैश्या अचार्या जी को भी मिर्तियों आ गई और उसी वक्त सामने वैश्या थी उसको भी आ गई अब मरने के बाद वहां पहुंचे धर्मराज के पास एक साथ पहुंचे पहले मुर्तियो आई अचारे जी को पंडित जी मरे उसके थोड़े समय बाद ही वैश्या भी मर गई पहले वो पहुंचते हैं धर्मराज के पास پहुंचके कहते हैं पंडित जी कि धर्मराज जी जल्दी जल्दी हिसाब करिए मुझे तो स्वरग में जाना है मैंने स्वरग ही देखना है क्योंकि मैं तो सारी उमर आपके घर में रहा हूं मंदिर में रहा हूं धर्मराज जी कहने लगे इतनी जल्दी मत दिखाओ पंड़ी बैठी हे राम से, अब हिसाब होगा आपका, अब हिसाब निकाला है पंड़ी का, और हिसाब निकाला है तो पंड़ी ने हिसाब किताब में फेल हो गए हैं पंड़ी, धर्मराज जी कहने लगे, कि आपको पंड़ी अचारय जी नरक में जाना होगा, स्वरग ने मिल आपको बड़े हैरान होके पूछते हैं ये कैसे कैते बताता हूं एक दूसरा भी हिसाब कर लो तुमारे पीछे ये करनिया खड़ी है उसका भी हिसाब कर लो तुमारे मंदिर के सामने रहती थी ये वो भी आ गई है उसका भी मैं पहले हिसाब कर लू और धर्मराज जी ने उसका भी चिठा खोल लिया वो वैशिया थी तो पंड़ जी सोच रहे है ये तो वैशिया तो नरक में जाएगी जाएगी इसको तुम नरक मिलना ही है पर उसको नरक नहीं मिला अब क्या मिला है उसको धर्मराज जी ने साब देखके कहा है कि तु बुद्ध बेटी तुम नरक में नहीं जाओगी तुम स्वर्ग में जाओगी पंड़ जी बड़े हैरान मैं मंदिर में रहा हूँ मंदिर की सादा सादा सेवा करता रहा हूँ मैं नरक में जा रहा हूँ और ये रही है वैश्या खाने में वैश्या थी गंदे करम करती रही है धरमराज जी कहते हैं कि ये जाएगी स्वरग में बैकुंट में गलत हो गया है बहले नहीं आपको गलत फहमी लगी है ये गलत है धवारा देखिये कहीं गलत साबकताब हो गया है बोले नहीं, गलती साबता आप नहीं हुआ, ये ठीक हो गया, कैसे हुआ, कैते अब सुन लिजे कैसे हुआ, कैते पंड़े जी आप जब मंदिर में थे, तो आप मंदिर में रहकर भी मंदिर में नहीं थे, आप पतक कहां थे, आपका ध्यान गेंटियां जब बजा रहे थे, आर्तियां गाते थे, भगवान की पुजा होती थी, अर्चना होती थी, आप भगवान को भोग लगा रहे होते थे, भगवान की कथा सुना रहे होते थे, भगवान की कथा में बैठे होते थे, वहां नहीं होते थे, आप वैश्या के घर में होते थे कि वैश्या के घर में क्य चल रहा है ध्यान आपका वैश्या की तरफ था आपको यह लाता था वैश्या के पास कौन आ रहा है कौन जा रहा है वैश्या के घर में कौन है आपका ध्यान वैश्या में था आपको 24 गंटे वैश्या का ध्यान रहता था वैश्या का घर में मैं जानी सकता मैं ब्रह्मन हूँ, मैं पंडित हूँ, कौन गया है, कौन नहीं गया, आप पूजा करते हुए भी वैश्या में ध्यान लगा के बैठे थे, भगवान में ध्यान लगा के नहीं बैठे थे, और जहां आपका ध्यान था, वही तो आपको मिलेगा, आपका ध्यान ही एक औरत में था, सारा उमर आपने औरत में ध्यान लगा के बैठे रहे, अब नरकी मिलेगा, स्वरक तो मिलना नहीं है पंडे जी चुप होगे, बोले बात तो ठीक है, अब उस बच्ची की बात आई, वैश्या की, उसको धर्मराज जी ने कहा, तुम्हें पता है पुत्र, स्वरक क्यों मिल रहा है, बोली जी प्रभू बोलिये, बोले तुम जब वैश्या खाने में थी, वहां तुम वैश्या ख करते हैं, तुम गंदे करम करती थी शरीर से, पर मन से तुम भगबान के अंदर बैठी रहती थी कोई, कभ मेरा छुटका रहा होगा, कभ मैं इस गंड़गी से बहर निकलूँगी, एक पष्चा ताप था तुमारे अंदर, कि कभ होगा गंडगी से बहर निकलने का छुटक खाने में भी वैश्या खाने में भी बैठके तुम्हारा ध्यान काम वासना में नहीं था तुम्हारा ध्यान भगवान में था तो तुम्हें क्या मिलेगा क्या मिलेगा स्वर्ग और पंडिजी तुम भगवान के घर में रहकर भी भगवान में तुम्हारा ध्यान नहीं था त द्ध्यान की सारी बात यह आपके ध्यान की साधना आप यहां से कहां पर हो शरीर से आप मत सोचो कि कहां पर हो जो रोटी बना रही है संगत वो अपने मन से कहां पर है रोटी बनाते बनाते लंगर बनाते बनाते वो बात इसलिए मैंने यह सुना दी कि रोटी बना कर जो परमातमा आता है लंगर बना के चला जाता है, क्योंकि ध्यान परमातमा में है। तभी स्वादिष्ट है। तभी आप कहतो एक ही जगा जार चार रोटियां खाली, वो रोटी ना तो गैस करती है। कभी देखना गुर्दवारे की रोटी ना तो गैस करेगी। ना बदप्रेजी होगी, ना पेट खराब होगा, ना कुछ प्राबलम होगी, वो रोटी अम्रत है, रस है उस रोटी में, उसकी शक्ती है उसमें, क्योंकि भगवान का नाम लेके बनाया गया है। मंदिर की रोटी में ताकत है भगवान की रोटी में भी ताकत है नाम लेके बनाया गया है चलो ये बात छोड़ दो आप किसी दिन दवाई खाना दवाईं खाते हैं कौन-कौन खाता दवाईं अब सब खाते हैं आज के बाद उस दवाई को क्या करना what you going to do उस दवाई को क्या करिएगा भगवान का नाम लेके खाना परशाद समझ के यह प्रभू तमारा परशाद है पानी पी लेना उपर से वो जो इतनी दवाईयां कहा रहे ते असर नी हो रहा था एक परशाद में असर हो जाएगा परमातमा का औखदाय रास विच आप खलोवा बानी कहती है औश्दी भी रास आजाती है जब भगवान दवाई में खड़ा हो जाता है किरपा हो जाती उसी समय दवाई भी रास आजाती है जब दवाई को भगवान का नाम लेके खाओ कि प्रबु तुम दवाई में तुम खड़े हो ऐसी कृपा हो जाती है ऐसा है मेरा प्रबु जहां आ जाता है वाँ ठीक कर देता है सब कुछ पर आप भुलाना ही भूल जाते हो प्राब्लम यही है आप खुशी में सब को काड देते हो परमात्मा को नहीं बलाते जिसने यह सब कुछ किया है उसको भूल जाते हो आवाज ही लगा लो काड मत दो उसको उसको मत बुलाओ उसके नाम चठी भी मत लिखो उसको सिरब यही कह दो प्रबु और तुमारी जीव की शादी हो रही है मेरे प्रबु तुमारे घर में शादी हो रही है तुमारा घर है यह प्रबु और तुमारा बच्चे की शादी हो रही है मेरे मालिक आजाओ शादी तुमारी है तुम मुखी हो मैं तो तुमारा नौकर हूँ प्रबु तुमाओ करो काम, फिर देखो शादी कैसे होती है इतनी बात ही कहनी होती बस बुलाना ही होता है मेरे मालिक को बस इश्वर को हर करम में अपने साथ रखो, हर करम में कोई करम उसके बिना ना कमाओ सबसे बड़ा करम है सबसे स्ष्ष्ष्ष करम है कौन सा करम है सबसे स्रेष्ट करम कौन सा है चलो बताओ मुझे करमों में सबसे स्रेष्ट करम भगवान को याद करना करमों में महा करम करमों में विशाल करम करमों में सबसे बड़ा करम प्रभु को याद करना और करमों में सबसे नीच करम सबसे गंदा करम कौन सा होता है? भगवान को भूल जाना सबसे नीच करम एक ही करम आपको बड़ा कर देता है एक ही करम आपको छोटा करता है एक ही करम है भगवान को याद करना सबसे बड़ा करम बन जाता है करमों में महा करम बन जाता है इसे उपर करम ही कोई नहीं है और सबसे नीच करम कौन सा बन जाता है जब आप भगवान को भूल जाते हो बस सबसे नीच करम हो जाता है और हम रोज नीच करम यह कमाते हैं परमातमा को भूल रहे हैं सबसे ज़्यादा नीच करम हम कमाते हैं फिर हम कहते हैं हम गलती नहीं कर रहे कौन नहीं कमाता सब कमाते है ऐसा करम सब कमाते है याद कौन रखता है परमातमा को याद कराना पड़ता है बार बार सत्संगों में याद कराना पड़ता है किर्तन में याद कराना पड़ता है गुर्दवारों में याद कराना पड़ता है कि परमातमा है याद करो इसको भाई करो चेते आओ बैठके मिल जुल के हम चेते करें परमातमा को आओ वहेगुरू की धुन लाए आओ वहेगुरु को चेते करें, आओ राम कृष्णि को चेते करें, ये बार-बार याद कराना पड़ता है, बार-बार महापुर्खों को एकछा करना पड़ता है हम लोगों को, धके मारना पड़ता है, रोज-रोज बताना पड़ता है, कि परमात्मा है, सरव्यापी है, पाली है, हमारे घर का मुखी है, सारे संसार का तारने वाला है, भवसागर पार कराने वाला है, इतना बड़ा है कि उससे बड़ा कोई नहीं है, इस स्रिष्टी का स्रिष्टा है, इस कुदरत का कादर है, करीम है, रहीम है, दयालू है, क्रपालू है, महा दयालू है, महा पलू है, उस जैसा कोई नहीं है यह याद करना पड़ता है बार बार तो एक ही बात क्यों नहीं याद कर लेते हैं कि परमात्मा को भूलना ही नहीं है बस ऐसा करम करो वो भूले ही न ऐसा नहीं हो सकता कि हर करम में परमात्मा याद आए, ऐसी लिव लग जाए, ऐसी लगन लग जाए, ऐसी लागी लगन मीरा, हो गई मगन, मगन हो जाए, जीवन, ऐसी लगन लग जाए, कि कहीं भी हो, एक मीरा के पास इतनी बड़ी मूर्ती हुआ करती थे, वो छोटी सी मेरा गिर्दर गोपाल, मेरा सबसे बड़ा है, तो उस मूर्ती को सदा अपने छाती से लगा कर रखती थी, सोती थी तो छाती से लगा कर सोती थी, उठती थी तो छाती से लगा कर उठती थी, मीरा का गिर्दर गोपाल, उसे छोड़ती ही नहीं थी, बड़ी कोशिश करी कि छूट जाए ना बड़ी हुई तब मीरा परमात्मा के रंग में ही रंग गई बस फिर कृशन छूटा ही नहीं फिर कृशन में ही एक दिन समा गई मूर्ती के रूप में ही उसमें द्लीन हो गई कैसे वो आखिर की कहानी मैं सुनाता हूँ आप भी कहो गया हा मीरा को लेने के लिए राज्यस्तान से उदेपुर से राज्यस्तान से मैवार से बहुत लोग भेजे गए राजा उदे सिंग उस वकत आ चुका था राजा उदे सिंग को समझ आ गई थी कि गलती हो गई है मीरा को राज्यस्तान से बाहर निकाल दिया गया था राणा विक्रम जीत सिंग ने बड़ा गुसे वाला नौजवान राजा था ये उसका देवर था पती मर गया था देवर था राणा जहां आता वो कहती है तो अब उदे सिंग जब आया उदे सिंग का राज आया तकता पलट हुआ उदे सिंग अच्छा राजा था उदे सिंग ने मीरा को वापिस राज्यस्तान बुलाने के लिए 200 आदमी भेजे बुड़े बुड़े लोग बड़े सियाने सियाने लोग कि जाओ मीरा को वापिस लेकर आओ मीरा के बिना राज्यस्तान सुना हो गया है अब मीरा को वापिस आना होगा राज्यस्तान में अब मीरा को लेने के लिए जब भेजा तो रंचोड मंदिर में मीरा द्वार कादीश में बैठी हुई थी और मीरा को जब सब प्रेमियों ने सब राजस्तान के बुड़े बुड़े बुज़र्ग बुज़र्ग प्यारे लोगों ने हाद जुड़कर रोते हुए मनाया कि मीरा तुमारे बिना सब को सुना है राजस्तान तो रहने के योगे नहीं रहा तुम नहीं हो कुछ अच्छा नहीं लगता मीरा आओ वापिस लौटाओ राजस्तान में खुशी चाहिए राजस्तान में तो मीरा चाहिए राजस्तान में वापिस आजाओ मीरा तुमारे आने से बहार आ जाएगी, रज्यस्तान वापिस खिल जाएगा, मीरा तुम्हारे बिना सब रज्यस्तान खली हो गया है, आजाओ वापिस अब इस वकत ऐसा प्रन करके गे थे लोग संकलब करके, कि अब वापिस नहीं जाएंगे, अब वापिस चलोगी, तो हम याँ खाना छोड़ देंगे यहीं रहेंगे तुम्हारे पास ही नहीं कुछ खाएंगे, नहीं कुछ पिएंगे तुम्हें लेके चलेंगे वापिस मीरा को बड़ा दुख हुआ कि इतने बुड़े बुड़े लोग मुझे कहते हैं चोड़ देंगे मेरे लिए मीरा कहते हैं, ऐसा ना करो रुख जाओ मैं करती हूं कुछ अब मीरा वापिस गई है कहते हैं, एक मिनिट मुझे दो, थोड़े समा दो मुझे, मैं अपने गिर्दर गोपाल से पूछाओं कि अब हुकम करो गिर्दर गोपाल क्या करे मीरा पूछने गई थी बस अंदर मंदिर में मूर्ती के पास पहुंची और मूर्ती से कहती है कि प्रभू कृष्ण मेरे गिर्दर गोपाल कहो आगया दो, मीरा क्या करे ये तो सब छोड़ छाड़के बैठके हैं लोग बाहर अब तुम बताओ, मीरा ने तुमारे लिए राज्यस्तान छोड़ा वरिंदावन गई, वरिंदावन छोड़ा द्वारका में आई तुम्हें ढूंडती हुई आज लोग कहते हैं द्वारका भी छोड़ दो वापिस राज्यस्तान चली जो चलो, माल लिया द्वारका भी छोड़ दी मैंने चलती हो राज्यस्तान वापिस गिर्दर गुपाल बताओ तुम चलोगे मेरे साथ राज्यस्तान मीरा अकेली नहीं जाएगी अगर जाएगी तो krishan साथ जाएगा तो मीरा नहीं वापिस लोटेगी और मीरा रो रही थी प्रभू को कहती हुई कि वापिस जाएगी नहीं मीरा जब तक मेरा krishan तुम मेरे साथ नहीं चलोगी आगया दो, बोलो अब क्या कर और कितना मीरा को सताओगे रोती हुई कह रही थी मीरा अब बूड़ी हो गई है अब इतनी ताकत नहीं रही उस मीरा में धके खाने के लिए अब और धके मत खिलाओ प्रभू चलो मेरे साथ अगर तुम चलोगे तो मीरा चलेगी राज्यस्तान अगर तुम नहीं चलोगे तो फिर बताओ मैं क्या करूँ इतनी बात कह रही थी प्रभू प्रगट हो जाते हैं रंचोड मंदिर में मूर्ती से प्रगट होके प्रभू कहते हैं मीरा देखो मेजे अब तुम वापस नहीं जाओगी अब मैं ही तुमारे आगे खड़ा हूँ आजाओ मेरी बाहों में और मेरे में ही समा जाओ ऐसे प्रभू में समा गई मीरा बस अब आगे बढ़ो आप लोग भी मीरा ही हो आप लोग भी कोई ना कोई पगत पगंबर हो पता नहीं है आप लोगों को कुछ और ही जगा पर सम बैठे रहते हो तानगुरु गुबिंद सिंग कलगीतर पाथषा ने कहा है सचे पाथषा ने किनी की करपा के सजे हम है मों से गरीब करोड पड़े रब तेरी करपा से ही मैं सजा हूँ मेरे जैसे करोडों पड़े है हम जैसे करोडों है अर्बों है पर हम पर करपा करता है तो मेरा मालिक ही करता है आप सब लोग एक बात ध्यान से एक जीवन में बांद लो कि पर प्रेम करो प्रबू से तो इतना प्रेम करो कि फिर कुछ और दिखे ही ना प्रेम के लवा बस प्रेम हो मैं हूँ वो हो बस एक दूसरे के साथ जुड़के बैठो बस प्रेम करो परमात्मा से ऐसे प्रेम करो कि जैसे किसी न न किया हूँ नहीं आप लोगों को वो जवाब दे आप बोलो उसे अगर वो नहीं बोलता एक दिन वो बोलेगा इस आस में उसको बात करो उसके साथ एक दिन तुम बोलोगे प्रबू हमारी आवाज तुमारे तक पहुँच रही है तुमारी आवाज मेरे तक नहीं आ रही क्योंकि मुझे वो कान मेरे पस वो कान नहीं है जो मैं तुमारी आवाज को तुमारी बात को सुन सको वो कैसे समझ आएगी दीरे दीरे से आइस्ता आइस्ता अराम अराम से पहले किर्तन सुना करो पहले बानी सुनो किर्तन सुनो नाम सुनो सासंग सुनो ऐसे ऐसे व्यक्तियों के पास बैठो जहां परमात्मा की बाते होती हो वो सुनो जब धीरे धीरे से ये सब सुनना आ जाएगा फिर एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन सीधी बरमातमा इखुद तुमारे कानों में आवाज डालेगा पुत्र बात ही खतम हो जाएगी पहले आप लोगों को परमातमा के लोगों में बैठना पड़ेगा ये परमातमा के प्यारे प्यारे बंदे हैं प्यारे प्यारे लोग हैं जहां बैठना पड़ेगा फिर धीरे धीरे से पहले लोगों के साथ बैठते हैं परमातमा के बंदों के साथ बैठते हैं बंदों के बीच बैठते हैं फिर दीरे-दीरे से ऐसी करपा होती, परमातमा के बीच में बैठना शुरू हो जाएगा, परमातमा इंब बिठाना शुरू कर देगा आपको अपने अंतर, और आप में वो बैठेगा, आप उसमें बैठेंगे, बस बात करो, जिसे आप लोग आज टीवी के आगे बैठते हो बीवी के पास बैठते हो, बच्चों के पास बैठते हो, घरवाली के पास बैठते हो, घरवाले के साथ बैठते हो, बैठते हैं न सरे, दोस्तों के साथ बैठते हो, दुकानों पे बैठते हो, आफिस में बैठते हो, बैठते ही हो सब कुछ, सब लोग, अब देखो सब लो कहीं व्यस्त है, कुछ ना कुछ लेकर बैठा किसी के साथ बैठा हुआ है कोई मित्रों के बैठा है, कोई दोस्तों के साथ बैठा है, कोई बीवी के साथ, घरवालों के साथ अपने परिवार के साथ एक दिन आएगा जिस वकत आपको परमात्मा के साथ बैठना होगा, एक दिन आएगा उसी दिन के लिए जिन्दा हो वो परमात्मा के साथ बैठना होगा अब आपके उपर वो है ताकत कि आप उसको केस कब बनाना बिठाना चाहते कोई तो दो साल में ही पांच साल की आयू थी पगदपरलाद की पिता का बागी हो गया था पिता को बोलता था पिता जी नहीं पिता असी साल के थे असी साल का हरनाकश था और हरनाकश कहता था कि पुत्र मैं मरवा दूँगा तुम्हें पांच साल का पगदपरलाद कहता थे पिता जी मरवा दीजिये क्योंकि हर नाकश कहते थे थल में हर नाकश, जल में हर नाकश, महिल में हर नाकश, हर घट घट में हर नाकश ये हर नाकश कहता था कि थल हर नाकश, जल हर नाकश और पगत परलाद जी क्या कहते थे जल में राम, थल में राम, घट घट में राम हर नाकश नहीं है कहीं पर राम है हर जगा बस यही लड़ाई थी एक पुत्र की और एक बाप की बाप कहता था जल में हर नाकश थल में हर नाकश पुत्र कहता था जल में राम थल में राम पिता जबरदस्ती पुत्र को कहता था कि मैं बढ़ा हूँ राम से पुत्र कहता था नहीं राम बढ़ा है सबसे ये लड़ाई थी आपस में पुत्र को मरवाने के लिए आग में फैंक दिया गया राम आ गए राम ने बचा लिया पुत्र को अगनी में फैंक दिया गया वहां से बचा लिया पुत्र को हर जगह से बचाया गया अब पुत्र को हर नाकश से पूरी तरह बचा लिया गया नर्सिंग रूप धरन किया परमात्मा ने नर्सिंग अवतार धरन किया और परलाद जी को अपनी तरफ लगा लिया पांच साल का था पुत्र परमात्मा मिल गया आप लोग कितनी उमर हो चुकी है पचास-पचास साल के हो चुके हो इतना फिर भी दम नहीं है कहने का कितना दम नहीं है कि जल में वहे गुरू, थल में वहे गुरू, जल में राम, थल में राम इतना कह नहीं सकते क्योंकि है नी पता ही नी रब कौन है रब कहा है कोई पता ही नी सोच ही नहीं है रब की तरफ चीजें खरीदलो बजार से कपड़े पहनने सिखा दो बस उपर उपर नीचे गुमना नाचना गाना आ गया तमाशे करने आ गया बस इसके लावा कुछ आता भी है इनसान को कुछ नहीं आता लड़ाईयां करवालो रज के जितना मर्जी किसी को नीचा दिखा दो यही हो रहा है सारे समाज में और अगर किसी को कोई समझाता भी है प्रेम से कि वही ठीक है समझ आओ तो बस वही हमारा हम कैसे समझ सकते हैं किसी की बात को कोई कहके तो देखे हमें कुछ एक साथसंग कैसी शक्ती है एक साथसंग कैसी कमाल की ताकत है बेमिसाल बामिसाल कमाल की बाकमाल की ताकत है साथसंग कि बैठकर हमारे मूँ पे परमातमा हमें सारी हमारी कहानी सुना देता कि हम कल्यूगी जीव हैं हम गंदे लोग हैं हम मूरक हैं हम बेकार लोग हैं हम नीचो नीच हैं इस सासंग में हमें सुनने को मिलता कि हम बहुत गलत आदमी हैं हम बहुत खराब हैं और कहीं समझने पड़ती इंसान को, कहीं पर भी, ठीक है रहा हूँ मैं, सही हूँ, एक सासंगी अमें दिखा देता आइना, कि हमारे जैसा पापी आदमी कोई रही हम पापी, तुम पाप खंडन निको ठाकर दे सामादो हम ऐसे तु ऐसा, प्रभु तुम बहुत बड़े हो, मैं बहुत छोटा हूँ, खुद को छोटा साबित करो बस, हाल पता क्या है? हवा में उड़ते हैं, जहाज में चड़कर लोग भी कीडियां दिखाई देते हैं, इसा ही बात है, जहाज में सफर करोगे, उपर जाओगे जितना, नीचे कीड कीडियां दिखती हैं, इतने छोट-छोटे लोग कीडियां, अब कीडियां थोड़ी हैं, लोग ही तो हैं, जब जहाज नीचे आके बैठेगा तो वही लोग जो हैं, बड़े-बड़े 6-6 फुट के दिख रहेंगे फिर, पर जितना उपर से देख रहे हो, वह छोट- खुद को कहा करो, मैं बहुत चोटा हूँ, फिर देखो, आपको परमात्मा कहां ले जाएगा, निर्मानता में रहो, हर एक को जुक के बात करो, निमाने हो जाओ, निर्मान अवस्ता में जुक के, हंबल, नहीं परभू, मैं बहुत चोटा हूँ, बहुत कमजोर हूँ, अम बताओ नहीं दिया हुआ मेरे मालिक का, बताओ भई, सच बता दो, आज सच बोल दो, दिया हुआ है न, जो कुछ भी दिया हुआ है मेरे प्रभू का दिया हुआ है, और अगर दिया हुआ है, तो बोलने से क्यों कतराते हो, बोला करो, डम लगा कर बोला करो, प्रभू मेरा किछ नहीं, जो किछ है सो तेरा दम से बोला करो खुशी से बोला करो आज जो कुछ भी मैं हूँ वो तुमारे कारण हूँ आगे भी मैं जो कुछ हूँगा वो भी तुमारे कारण हूँगा मेरे मालिक इतनी सोच रखनी है फिर देखो कहां जाते हो एन दुनिया में एन राजे महराजे बन कर रहो कि कोई तुमें कोई बाल भी बिंगा नहीं कर सकता तुमारा खुद को मत समझो उसको समझो नीचे करो खुद को उसको उपर करो यही समझ लो बस जीवन में सदा यही कहा करो जब भी चलो घर में भी बैठो यही कहा करो, सब प्रभू की कृपा है यह मत बोला करो, मेरे पास ये है मेरे पास वो है, कुछ नहीं है यह सब परमात्मा की तरफ से आया है एक मिंट लगेगा परमात्मा को वापस लेते हुए एक पल में आपका सब कुछ लुट सकता है बानी में गुरु महराजी कहते है देंदा दे लेंदे ठक पाए आप समझो वो देता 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 नहीं ठकता आप लेते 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 ठक सकते हो वो देता देता नहीं ठकता इतना द्याल है वो वो जब देता है तो फिर देता है वो ठकता ही नहीं है देते देते आप ठक जाते हो आप कहते हो बस कर प्रभू बहुत दे दिया वो तो देता रहता इतनी कृपा करा ले जा पुतर ये भी ले जा, ये भी ले जा, ये भी ले जा, मुझे भी ले जा साथ में आपने आई तक मंदिर गुर्दवारे में जाके परमात्मा को परमात्मा से नहीं मांगा बाकी उससे सब कुछ मांग लिया, ये गलती कर बैठे हैं हम सब इस गलती को सुधारो आज से प्रभू से प्रभू को मांगो प्रभू तुम चलो मेरे साथ प्रभू घर चलो वो तुमारा घर है प्रभू तुम मुखी हो मेरे घर के तुम ही मेरे घर के चौधरी हो तुम ही मेरे घर के मालिक हो तुम ही मेरे घर के सबसे बड़े पुजनिये तुम हो, मेरे भुजरुग तुम हो, मेरे घर के सरपंच तुम हो, मेरे घर के मालिक तुम हो, मेरे घर के साहिब तुम हो, चलो अपने घर चलो प्रभू, ले जाया करो अपने घरों में परमातमा को, और फिर देखो वो घर स्वरग बनता कर नहीं बनता, वही स्वरग है, वही बेकुंट है जिस घर में मेरे प्रभू का वास होता है जहां आप लोग रहते हो, वो तो गंदा घर है वहां रहने के कुछ वहां तो लफरत है, इर्खा है, लड़ाईया है, जगणे है, ये है, कला है, कलेश है कुछ नहीं है वहां पर वहां परमात्मा को मजूद कर लो, फिर देखो क्या होता है वही घर सच्खन बन जाता है वही घर बड़ी ताकत हो जाती है आज से मैं आपसे बिंती करता हूँ आप सब बड़े अच्छे हैं प्रपूजनिये हैं माननिये हैं धन्ता के योगे हैं वुजन योगे हैं बस अच्छा जीवन जीओ मेरी बेंती मानो अच्छी जिन्दगी जी के जाओ क्या लेकर आया था क्या लेकर जाएगा मुठी बांदे जनम पाया है हाथ पसार चला जाएगा एह तन कागज की पुड़िया है के बिना कोई बात नहीं बननी नाम मिलेता जीवा नानक नाम मिलेता जीवा मुझे नाम से जोड़ दो मेरे प्रभू, बानी से जोड़ दो मुझे नाम से जोड़ दो मुझे अपने श्री चर्णों से जोड़ लो मेरे प्रभू, हमेशा मेरे हिर्दे में बसो, मेरी आत्मा आपकी है मेरे प्रभू आप ही मेरे हो, मैं आपका हूँ प्रभू कृपा करो, हे स्वामी जिसके सिर उपर तो स्वामी सो दुख कैसा पावे उसको दुख कैसे आ सकते है जिसके सिर पे मेरा स्वामी बैठा होता है ध्यान करोगे तो स्वामी सिर पे आ जाता है उसी समय ध्यान करता ही बस उसका ध्यान किया ही तो उसी वक्त पल में स्वामी सिर पे आ गया ध्यान करना ही स्वामी को अपने सिर पे बिठाना है प्रबूत तुम आ गए उसी समय, जब मैंने तुम्हारा ध्यान किया, सब ध्यान की कहनी है, आज से क्या करेंगे, नया जीवन शुरू करेंगे, नया जीवन, हस्ते खेलते वाला, खुश रहने वाला, जिस पाने में परमात्मा रखें, उस पाने में रहना सीख लीजिए बस जाए बस्ते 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 बस्ते